एक तालाब में एक कच्छवा रहता था, वह कच्छवा बहुत बातुनी था, दूसरों से बात करते समय बीश-बीश में टोका टोकी करना उसकी आदत थी, एक दिन दो हंस उस तालाब में उत्रे, उन्हें तालाब के आसपास का वातावरन बहुत अच्छा लगा, उसके बात से वे प्रती दिन वहां आने लगे, कच्छवा उन्हें प्रती दिन देखता, एक दिन उसने उन दोनों हंसों से बात की, वे उसे दोनों भले और सज्जन लगे, शिकर ही उनमें मित्रता हो गई, हंस रोज तालाब में आते और कच्छवे से मिलते, फिर तीनों बहुत देर तक बाते करते, हालांकि बातों के पीछ कच्छवे की टोकटा की जारी रहती थी, किन्तु सज्जन हंस इसका बुरा नहीं मानते थे, एक पर उस शेतर में भयंकर अकाल पड़ा, नदी तालाब सूखने लगे, वो तालाब भी सूखने लगा, जहां कच्छवा रहता था, ए आखों में आशो भर कर बोला, मित्रों कुछी दिनों में ये तालाब सूख जाएगा, मेरा मरन तो निश्यत है, किन्तु इस बात से अधिक दुख मुझे इस बात का है कि अपनी अंतिम घड़ी में मैं अपने परम मित्रों को देख नहीं पाऊंगा, कच्छवे की इस बात पर दोनों हंस उदास हो गए, उन्हें कच्छवे से सहानू भूती थी, वे बोले, मित्र हम तुम्हें याँ अकेला छोड़कर नहीं जाएंगे, हम तुम्हें भी अपने साथ ले जाएंगे, हमारी मित्रता और साथ सदा बना रहेगा, लेकिन ये कैसे संभव है मित्रों, तुम दोनों तो उड़कर चले जाओ के, मुझे तो धीरे धीरे चलकर उस स्थान पर पहुचने में महीनों लग जाएंगे, हो सकता है कि बीच रास्ते में ही मेरे प्रान चले जाएं, तुम दोनों चले जाओ, मैं तुम्हें याद करके अपने दिन व्यतित कर लूँगा, हंसों ने कच्वे की बात नहीं मानी, और उसे अपने साथ ले जाने का उपाय सोचने लगे, सोचते सोचते उन्हें एक उपाय सूझ ही गया, और वे प्रसन्न हो गए, उन्होंने तैक किया कि वे बास की एक लकडी लेकर आएंगे, कच्वा उस लकडी के मध्य भाग को इस तरह वे कच्वे को लेकर उड़ते हुए उस जील तक पहुंच जाएंगे, कच्वा भी ये उपाय सुनका प्रसन्न हुआ, अगले दिन हंस लकडी लेकर कच्वे के पास आए, और उसे लकडी के मध्य भाग को मूँ से पकड़ने को कहा, हंस कच्वे की बातुनी आदत स भली भांती परिचित थे, इसलिए उन्होंने उसे समझाया कि जब तक वे जील तक नहीं पहुंच जाते, उसे मौन रहना होगा, अन्यथा वे नीचे गिर पड़ेगा, कच्वे ने उन्हें आश्वासन दिया कि वे मौन धारन करके रहेगा, इसके बात कच्वे ने धृता देखो देखो आकाश में कच्वा उड़ रहा है, एक मुझ से दूसरे मुझ होते हुए ये बात पूरे कजबे में फैल गई, लोग घरों के बाहर निकलाए और शोर मचाने लगे, यह शोर सुन कच्वे से ना रहा गया, और वह हंसों से बोला, ये लोग हमें देख इतना चोर क्यों मचा रहे हैं, बोलते ही कच्वे के मुझ से लकडी छूट गई और वह सीधे जमीन से आ टकराया, जमीन से टकराते ही उसकी प्रांट चले गए, इस तरह कच्वे ने अपनी जान गवाई, सीख, बुद्धिमान विक्ति किसी कारे के बारे में योजना बना कर उस